आगामी लोकसवा चुनाबो के सफल आयोजन को लेकर जिला प्रसासन पूरी तरह से त्यार हो गया है जिला प्रसासन द्वारा आदर्स आचार से हिन्ता के बाद जिला में धारा 144 लागू हो गयी है चुनाब प्रक्रिय समाप्त होने तक जिला के सभी लाइसेंस धारकों को इसी बीच अपने हत्यारों को नजदीक की पुलिस टेशन में जमा कराने होंगे ये जानकारी निर्वाचन अधिकारी एबम उपायुक्त सौलन बिनोत कुमार नदी उन्होंने कहा कि सरकार के जितने भी पोस्टर बाहोडिंग लगी हुई है उनको हटाने का कारियर किया जा रहा है उन्होंने कहा कि लोगसबा चुनाबो में जिला के 3,83,070 मत दाता अपने मत का परियोग करेंगे दस मार्च को शाम को पांच बजे के बाद मोर्डन कौर्ड अप कंड़क्ट वो गोशित हो गया है जैसे शेडूर नों सवाई एलेक्शन का लोगसबा एलेक्शन 2019 का तो उसके साथ सारी त्यारियां एलेक्शन डिपार्टमेंट ने और हमारे जिला में सारी त्यारियां पुरी कर ली गए हैं जो हमारा लास्ट डेट है उसका फाइल करने का वह 29 चार रहेगा और सिमरली स्कुटने जो है 34 को होगी और बिडॉल जो है केंडेचर का वह 25 2019 को होगा और डेटो पॉल जो है 19.05 है और कॉंटिंग 23.05 2019 और सारी पॉल पर से 27.05 2019 को समापत हो जाएगे मैं लोगों से निवेदन करूँगा कि किसी रियूमर में ना आए और जो भी 18 साल से पूरे हो गए हैं एक जनवरी 2019 तक वो अपना मत बनवाने के लिए जो छूट गए हैं वो उसके लिए अवेदन कर सकते हैं लास्ट डेट ओप नॉमिनेशन जो कि हमारा 29 चार का है तब तक वो अवेदन कर सकते हैं सो मैं सभी जितने भी मत दाता हैं उनसे अग्रायक करूँगा वो अपने मत का प्रियोग करें जब भी हम 19 मेरी को इलेक्शन में जाएं पॉलिंग स्टेशन पे तो सारे के सारे जो भी इलेक्टर हमारे इंडोल्ड है तो मैं तो चाहूँगा 100 परशंट लोग पॉलिंग करें हिमाचल एक्सप्रेस के लिए सौलन से अमरप्रीत सिंग की रिपोर्ट